हैदराबाद में हार के बाद भारत को अपने गौरवपूर्ण घरेलू रिकॉर्ड को बरकरार रखने के लिए त्वरित प्रतिक्रिया देनी थी। दूसरे टेस्ट में कोहली, राहुल और जड़ेजा के बिना उतरने का मतलब था कि भारत पर टॉस जीतने के बाद बड़ी बल्लेबाजी करने का दबाव था। भारत को यशस्वी जायसवाल के रूप में अपना सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी मिला। 22 वर्षीय खिलाड़ी ने अपना छठा टेस्ट खेलकर उल्लेखनीय परिपक्वता दिखाई। डैडी सेंचुरी के प्रति उनके स्वभाव ने मेजबान टीम के लिए दिन बचा लिया। पहले दिन का ट्रैक बल्लेबाजी के लिए सबसे अच्छा समय था, लेकिन अभी भी बल्लेबाजों को काम करने की जरूरत थी। इंग्लैंड ने अपनी आक्रामक रणनीति जारी रखी, लेकिन जोखिम से बचते हुए दिन चढ़ने के साथ साथ जायसवाल की पारी बढ़ती गई। एक स्वीप को छोड़कर, जो ऊपर की ओर था और क्षेत्ररक्षक से चूक गया, जायसवाल ने शायद ही एक पैर गलत डाला। उनके सभी पांच छक्के क्लीन हिट थे। उनके द्वारा की गई सभी प्रमुख साझेदारियों में ये दक्षिण पूर्वी साझेदार था, जिसमें सबसे अधिक उत्पादक shreyas Iyer के साथ तीसरे विकेट के लिए नब्बे रन की साझेदारी थी। बाएं हाथ के स्पिनर टॉम हॉटले को विशेष उपचार के लिए आरक्षित किया गया था क्योंकि पैंतालीसवें ओवर में जायसवाल ने उन पर तीन चौके लगाए। इसके बाद उन्होंने एक सौ इक्यावन गेंदों पर अपना शतक पूरा करने के लिए हॉटले को लॉन्ग ऑन पर लहराया। बाएं हाथ का ये बल्लेबाज हैदराबाद में शतक बनाने से चूक गया और वह इसे यहां गिनाना चाहता था। यशस्वी जायसवाल ने कहा, मैं इसे सत्र दर सत्र खेलना चाहता था। जब वे अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे तो मैं बस उस स्पेल से पार पाना चाहता था। हालांकि, मैं ढीली गेंदों को गोल में बदलना चाहता था और अंत तक खेलना चाहता था। दिन के खेल के अंत में जायसवाल को ऐंठन से पीड़ित होने के कारण चिकित्सा सहायता की आवश्यकता थी, लेकिन उन्हें इस पारी को जारी रखने की उम्मीद है। मैं इसे दोगुना करना पसंद करूंगा।